नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर।
पलामू जिला मुख्यालय मेदिनीनगर के सदर थाना क्षेत्र के मटपुरही गाँव से गत 12 जनवरी को मिले नर कंकाल की पहचान हो गई है। पुलिस के अनुसंधान में शव की पहचान गढ़वा जिले के केतार थाना क्षेत्र के परसोडी गाँव निवासी उदय कुमार वैद्य के रूप में हुई है। उदय कुमार वैद्य की हत्या हुई थी। पुलिसिया छानबीन में उदय की हत्या के पीछे उसके बेटे का हाथ सामने आया है। इस सिलसिले में पुलिस ने मृतक के पुत्र राकेश कुमार वैद्य और उसके साले पंकज कुमार मिश्रा को गिरफ्तार किया है। राकेश कुमार वैद्य श्री राम पथ रेड़मा में रहता है, जबकि पंकज कुमार मिश्रा जमुने का निवासी है। एसडीपीओ ऋषभ गर्ग ने रविवार को बताया कि संपत्ति और घरेलू विवाद में उदय की हत्या उसकी पहली पत्नी के पुत्र राकेश कुमार वैद्य ने की थी। इसमें राकेश ने अपने साले पंकज कुमार मिश्रा का सहयोग लिया था। पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार किया है। दोनों की गिरफ्तारी में मोबाइल नंबर को आधार बनाकर अनुसंधान करने पर सफलता मिली। पूछताछ के दौरान आरोपी के द्वारा इस घटना में संलिप्तता स्वीकार की गई है। उन्होंने कहा कि 10 जनवरी की हत्या के बाद 14 जनवरी को मृतक के पुत्र अपने पिता के मिसिंग का मामला दर्ज कराने के लिए सदर थाना में पहुँचा था। ऐसे में उसके पिता का मोबाइल नंबर लेकर और आरोपी के मोबाइल नंबर का सीडीआर निकालकर छानबीन की गई। साक्ष्य मिलने के बाद आरोपियों को हिरासत में लेकर पूछताछ करने पर कांड का उद्भेदन हो गया। उदय कुमार वैद्य की हत्या प्लानिंग के तहत की गई थी। हत्या के बाद साक्ष्य मिटाने के लिए शव को जला दिया गया था, जबकि उसके मोबाइल को तोड़कर चैनपुर के जंगल में फेंक दिया गया था।
हम लोगों को सूचना मिली थी दो दिन पूर्व कि एक अज्ञात स्कल जो है आधे जली कंडीशन में प्राप्त हुआ था डाल्टनगंज शहर के सदर थाना क्षेत्र के अंतर्गत। तो उसी के क्रम में हमारे थाना प्रभारी और छापामारी टीम अभिमन्यु कुमार, राम तवक्या सिंह और बाकी जो भी अधिकारी और आरक्षी थे वो लोग गए घटनास्थल पे। वहाँ पे अवलोकन करने से उनको कुछ कुछ और चीज़ें बरामद हुई। तो इस्टेब्लिश कर पा रहे थे हम लोग इस चीज़ को कि किसी की हत्या करके वहाँ पे उसको जलाया गया है। उसी के क्रम में अनुसंधान जब आगे बढ़ा तो हम लोगों को चौदह तारीख की शाम में एक व्यक्ति ने आकर के अपने पिताजी के मिसिंग की कंप्लेंट दी। तो जो नंबर हम लोगों को प्राप्त हुआ उसी के अनुसंधान में फर्दर हम लोगों को ये पता लगा कि धीरे धीरे उनके बेटे ने ही अपने साले के साथ मिल करके प्रॉपर्टी डिस्प्यूट के विवाद की वजह से अपने फादर के साथ ऐसा काम किया है। तो उसमें हमारी टीम का बहुत ही अच्छा रोल रहा, स्पेशली सदर थाना के प्रभारी और उनकी जो पूरी छापामारी टीम थी, और हम सब लोगों ने मतलब एकजुट होकर उसको काफ़ी जल्दी क्रैक किया। तो I am very happy और मैं अपने सभी जो भी सदर थाना वाले पूरे लोग हैं उनको बधाई के पात्र हैं वो सब। हम उम्मीद करते हैं आगे भी इसी प्रकार ये कार्य करते रहेंगे और आप लोग को, शहर को हम लोग सुरक्षित और साफ़ सुथरा रखने में आपकी मदद करते रहेंगे।
We Time News के लिए पलामू से चंद्रदेव प्रजापति की रिपोर्ट।